जय हिंद दोस्तों, हम हैं अक्षय सर Nardiganj वाले और आप देख रहे हैं Akshay math's classes। और क्लास 10th में हम लास्ट क्लास में जो बताए थे वो polynomial पार्ट थर्ड था, आज है polynomial पार्ट फोर। अब पार्ट थर्ड में क्या था, तो पार्ट थर्ड में जो बताए थे उसमें हम कुछ होमवर्क दिए थे, दस क्वेश्चन। वो दस क्वेश्चन लास्ट में जो होमवर्क दिए थे आपको ध्यान होगा, यही दस क्वेश्चन था। अभी दस को जो होमवर्क था हम बोले थे कि इसको मिला देंगे नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि मिलाने के बाद अंदर से आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है कि हाँ आपसे मैथ बन रहा है। तो चलिए इधर उधर के बकवास को बंद करते हैं, डायरेक्ट इसको मिलाना शुरू करते हैं। मिटाते हैं, ठीक है, एक एक करके मिलाते हैं, एक एक करके मिलाते हैं। ऐसे इसका स्क्रीनशॉट तो आप ले लिए होंगे, और नहीं लिए होंगे तो क्वेश्चन लिखल होगा। जो पढ़ने वाला स्टूडेंट होगा वो दसों क्वेश्चन पे ट्राई ज़रूर किया होगा, भले बने या नहीं बने, बनना नहीं बनना बाद की बात है, वो चीज़ बाद की है, लेकिन ट्राई ज़रूर किया होगा, बनाने का प्रयास तो किया होगा। तो जो पहला क्वेश्चन हम दिए थे वो ये था थ्री कॉमा फोर। दूसरे नंबर पे आते हैं, जो सेकेंड क्वेश्चन हम दिए थे वो था सिक्स कॉमा एट। जो थर्ड नंबर क्वेश्चन था वो था माइनस सिक्स कॉमा सेवन। पहले यही तीन क्वेश्चन देखते हैं, फिर उसके आगे बढ़ते हैं। इन तीनों में दिए क्या थे, तो वही चीज़ अभी लिखल भी, द्विघात बहुपद ज्ञात करें जब मूल दिया गया, हालांकि मूल बार बार गलत लिखते हैं, शून्यक दिया गया। यानी हम कहना ये चाह रहे हैं, पहला दूसरा तीसरा इस तरह से डिवाइड कर देते हैं। हम बतलाना ये चाह रहे हैं कि इसमें जो तीन दिखाई दे रहा है वो अल्फा है और जो चार दिखाई दे रहा है वो बीटा है, क्योंकि यह सिर्फ शून्यक है। जैसे इसके पिछले के पिछले क्लास में हम बोले थे कि शून्यकों का योग है और जो शून्यकों का गुणनफल है, तो वैसे सिचुएशन में डायरेक्ट लिख देते थे अल्फा प्लस बीटा बराबर तीन और अल्फा गुने बीटा बराबर चार। लेकिन यहाँ वो सब बातें नहीं, अल्फा प्लस बीटा आपको निकालना पड़ेगा, तीन और चार सात, अल्फा और बीटा निकालना होगा, चार या बारह। हम समझ सकते हैं कि आपको लग रहा हो कि एक ही चीज़ आप बार बार बता रहे हैं, तो बोल तो दिए ना यार कि आप इस चैनल पे जाके देख लीजिए, वहाँ बताए हुए हैं। एक ही चीज़ बार बार बताने का सिर्फ एक ही पर्पस है कि अगर सेम टाइप से क्वेश्चन को दो तीन बार रिपीट करवाया जाए तो प्रॉब्लम पूरा दिमाग में फिट हो जाता है, फिर चाह के वो नहीं भूल पाएगा। और ऐसा तो है नहीं कि हम आगे नहीं बढ़ रहे हैं, बढ़ेंगे, पक्का बढ़ेंगे, लेकिन अभी पहले इसको तो मिला दें। अब द्विघात बहुपद लिखना था, एक काम करते हैं, हम बार बार सूत्र नहीं लिखते हैं, डायरेक्ट आंसर बताते हैं। X square minus seven x plus में बारह। आप आंसर मिला लीजिएगा, क्योंकि तरीका तो हम बता दिए कैसे बनाना, आप आंसर मिला लो। जैसे इसी का आंसर अगर बोले तो एक्स स्क्वायर और यहाँ माइनस हो जाएगा, माइनस में माइनस में आठ छः चौदह एक्स प्लस में आठ छः अड़तालीस। आप आंसर मिला लीजिए सिर्फ बस, ठीक है।
थर्ड नंबर में जो आंसर होगा वो हो जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस में एक्स और माइनस सात छक्के बयालीस। सिर्फ आंसर मिला लीजिए। क्यों आंसर मिला ले? क्योंकि अरे दस दस को क्वेश्चन बताए, सेम बार बार क्या रिपीट करते रहे, आंसर मिलाते चल जाइए, काफ़ी है। तो आंसर ही मिलाना है तो एक काम करते, तीन गो तो हो गया ना, हम लिख देते हैं। <coughs> चौथा नंबर, चौथा था minus six comma minus three, पांचवा था एट कॉमा फोर, छठा number minus five comma minus four, सातवां number minus eight comma three, आठवां number minus four comma six, नौवां number minus seven comma four and दसवां two root two comma root two. सिर्फ मिलाना ही तो है, आंसर भी लिखना है ना, तो आंसर लिख देते हैं। देखिए ऐसे ही आंसर लिख देते हैं ना। इसका आंसर कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर और प्लस में नाइन एक्स, देख लेना कैसे हुआ जो, ठीक है, प्लस नाइन एक्स बनाकर आप चेक कर लीजिएगा, और प्लस में छः तिया अठारह, इसका आंसर हो जाएगा। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर एक्स स्क्वायर और माइनस में बारह एक्स और प्लस आठ छक्के बत्तीस आंसर हो जाएगा। इसका आंसर बोलो, देखो इतना टफ नहीं है कि हम बताएं, क्योंकि दस को क्वेश्चन समझा दिए हैं, आप बनाने का प्रयास कीजिए और हम सिर्फ आंसर मिला दे रहे हैं। इसका आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और माइनस नाइन एक्स, नहीं नहीं माइनस नहीं प्लस हो जाएगा, प्लस नाइन एक्स और प्लस में चार पच्चे बीस, इसका आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और प्लस में फाइव एक्स और माइनस आठ तिया चौबीस। जैसे इसका आंसर अगर पूछें तो एक्स स्क्वायर और छः में से चार गया तो दो, माइनस में टू एक्स और माइनस में छः छक्के चौबीस। इसका आंसर अगर चेक करोगे तो इसका आंसर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और minus minus plus three x और माइनस सात छक्के अट्ठाईस। इसमें अगर आंसर चेक करेंगे तो एक्स स्क्वायर और दोनों को जोड़ दिया जाए तो थ्री रूट टू एक्स और प्लस दो दूनी चार, इसका ये आंसर होगा। हाँ, ये वाला आपके मन में लग रहा होगा ये कैसे हो गया रूट वाला, थोड़ा सा समझा दीजिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि जिनको नहीं समझ में आ रहा है उनको भी तो ध्यान में रखना। तो देखो अल्फ़ा इसमें हो गया दो रूट दो और बीटा हो गया रूट अंडर दो, तो निकालना तो पड़ेगा कि अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होता है, तो दोनों को जोड़ दो तो ये रूट दो है, यहाँ भी रूट दो है, यहाँ पे दो रूट दो है और यहाँ पे एक रूट दो है, दोनों को जोड़ देंगे तो तीन रूट दो हो जाएगा। फिर अल्फ़ा गुने बीटा निकालो तो दो तो है ही है, रूट दो रूट दो गुना होगा तो सिर्फ दो, और यहाँ पहले से दो तो दो दूनी हो गया चार। अब सूत्र क्या होता है, x square minus alpha plus beta into x plus में अल्फा गुने बीटा, तो एक्स स्क्वायर सही है। अल्फा प्लस बीटा कितना आया है, तीन रूट दो एक्स लिख दो। अल्फा गुने बीटा कितना है, चार, तो चार लिख दो। चलिए दस क्वेश्चन दिए थे, दस को मिला दिए। आज थोड़ा सा टाइप यही रहने देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा खाली हाई कर दे रहे हैं, थोड़ा सा, जिससे कि ऐसा नहीं लगे कि एकदम हल्का हल्का क्वेश्चन बता रहे हैं, कुछ जान क्वेश्चन में नहीं, थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं लेवल। देखिए थोड़ा सा लेवल बढ़ा देते हैं क्वेश्चन का। जैसे question number first, three plus root seven, और फिर एक चीज़ देते हैं थ्री माइनस रूट सेवन, मतलब ये अल्फ़ा है और ये बीटा है। इसी टाइप से एक और क्वेश्चन, दूसरा नंबर, उसमें फोर प्लस रूट फाइव है और फोर माइनस रूट फाइव है। Question number third, three plus root दो है और थ्री माइनस रूट दो है। और जैसा कि आपको मालूम है मेरे पढ़ाने का तरीका कि हम एक तरह से ढेर सारा क्वेश्चन बताते हैं, जैसे कि एक नहीं तो दूसरा, दूसरा नहीं तो तीसरा, तीसरा नहीं तो चौथा। अब ये तीनों सेम तरीका के क्वेश्चन है, तो सेम जैसे क्वेश्चन क्या है दिए, अरे इसलिए जे मैं इसको अल्फ़ा मानो, इसको बीटा मानो। बाय the way किसी का छूट गया तो उसमें समझ जाना, ये भी नहीं समझ में आया तो उसको प्रयास करना, वो नहीं समझा तो नेक्स्ट क्वेश्चन में प्रयास करना। अब आठ दस को नहीं समझे हो तो भगवान का नाम लो। अल्फ़ा प्लस बीटा निकालना है, अल्फ़ा प्लस बीटा मतलब इन दोनों को जोड़ दो। तो जोड़ने के लिए अलग से नियम क्या लगाए, सिंपल यहाँ पे खाली प्लस के चिन्ह लगा दो। तो प्लस के चिन्ह लगाने से क्या होगा, रूट सेवन प्लस में रूट सेवन माइनस में, यहाँ से प्लस रूट सेवन, यहाँ से माइनस रूट सेवन, दोनों कैंसिल हो गया, तो तीन तीन जोड़ के छः आ गया। अब निकालना है अल्फ़ा गुने बीटा, तो अल्फ़ा गुने बीटा निकालना है तो प्लस हटाओ, यहाँ पे गुना लगा दो, मतलब गुना कर दो। देखते हैं ये हो गया ए प्लस बी और ये हो गया ए माइनस बी। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी अगर दोनों गुना करेंगे तो ए प्लस बी और ए माइनस बी के फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर, तीन के स्क्वायर नौ और माइनस बी स्क्वायर, तो रूट सेवन के स्क्वायर सिर्फ सेवन। तो अल्फ़ा प्लस बीटा क्या निकल गया, alpha plus beta equal to छः, और अल्फ़ा गुने बीटा कितना आ गया, तो नौ में से अगर सात घट भी जाएगा तो दो हो जाएगा।
अब जरा ये बताइए कि द्विघात बहुपद, इतना बार लिखे हैं कि रटा गया होगा द्विघात बहुपद के सूत्र x square minus alpha plus beta into x plus में अल्फा गुने बीटा। खुद सोचो कि एक्स स्क्वायर और अल्फ़ा प्लस बीटा कितना निकला है यहाँ से, छः, तो छः एक्स रख देंगे और प्लस अल्फ़ा गुने बीटा मतलब दो, तो दो हो गया इतना आंसर। जैसे इस क्वेश्चन पे ध्यान दो, थोड़ा सा एक मिनट और चेंज कर लेते हैं। इसी में ये जो देख रहे हो ये अल्फ़ा है और ये जो देख रहे हैं बीटा है। ऐसा नहीं कि अल्फ़ा प्लस बीटा और अल्फ़ा गुने बीटा है, शून्यकों का योगफल और शून्यकों का गुणनफल ऐसा नहीं, सिर्फ शून्यक है। तो अब हमको निकालना पड़ेगा अल्फ़ा प्लस बीटा और निकालना होगा अल्फ़ा गुने बीटा। अल्फ़ा प्लस बीटा तो खैर निकल जाएगा, इन दोनों को जोड़ देना है, तो जोड़ देते हैं प्लस के चिन्ह, यहाँ रूट फाइव प्लस में रूट फाइव माइनस में दोनों कट गया, चार चार आठ हो गया। गुना कर देंगे तो ए प्लस बी और ए माइनस बी मतलब ए स्क्वायर, तो चार के स्क्वायर सोलह और रूट फाइव के स्क्वायर सिर्फ फाइव, तो अल्फ़ा प्लस बीटा कितना हो गया आठ, और अल्फ़ा गुने बीटा कितना हो गया सोलह में से अगर पाँच घट भी गया तो ग्यारह। अब जरा ये बताओ कि द्विघात बहुपद, द्विघात बहुपद के सूत्र क्या होता है? द्विघात बहुपद के फॉर्मूला होता है x square minus alpha plus beta into x और प्लस में अल्फा गुने बीटा। एक्स स्क्वायर सही है, अल्फा प्लस बीटा कितना निकला, alpha plus beta equal to आठ एक्स और प्लस अल्फा गुने बीटा ग्यारह, तो यही वाला हो जाएगा आंसर। जैसे थर्ड नंबर क्वेश्चन में देखते हैं, इसमें ये अल्फा है और ये जो दिखाई दे रहा है बीटा है, तो अल्फा प्लस बीटा क्या होगा जरा ये बताइए, अल्फा प्लस बीटा क्या होगा वो निकालना। एक काम करते हैं, थर्ड नंबर क्वेश्चन छोड़ देते हैं, सेम तरह के दोनों, अच्छा चलो छोड़ते नहीं बता देते हैं। अल्फा प्लस बीटा तो इन दोनों को जोड़ दो, तो जोड़ेंगे तो रूट दो प्लस में रूट दो माइनस में, ये दोनों तो कैंसिल, तो बचा छः। फिर अल्फा गुने बीटा निकालना है, तो ए प्लस बी है जहाँ पर और ये है ए माइनस बी, दोनों को अगर गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, देखते हैं अगर दोनों को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा।